हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, ये आज के दिन का आखिरी वीडियो है एंड यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो बहुत सारे वीडियोस आज के दिन भी आप ही लोगों के लिए यहाँ पे मैंने बना के रखे। सारे वीडियो की लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, जरूर उनको स्टडी कर लेना। फर्स्ट टाइम विजिट किया चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना and free stock market classes इसको भी सब्सक्राइब करके आप लोग रख सकते हो, लिंक ऊपर आई बटन पे नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो चलो दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि बाजार में ना दोस्तों बहुत सारे इवेंट्स चलते रहते, बहुत सारे, कई पॉजिटिव रहते, कई नेगेटिव रहते एंड कुछ इवेंट ऐसे रहते ना पॉजिटिव वाले जो कि कई सालों के बाद आज हम लोगों को देखने को मिल जाते हैं। एंड कई इवेंट ऐसे होते हैं दोस्तों नेगेटिव इवेंट होते हैं, वो भी बहुत सालों के बाद आ जाते हैं। एंड दोस्तों आप लोगों को मैं बताना चाहूँगा, बिलीव मी, इसमें से अगर सबसे बेस्ट कोई इवेंट होता है ना दोस्तों तो वो नेगेटिव वाला रहता है। यस, क्यों? क्योंकि अच्छे खासे स्टॉक में हम लोग को दोस्तों यहाँ पे गिरावट देखने को यहाँ पे मिल जाती है। एंड फिलहाल हम लोग यहाँ पे एक पर्टिकुलर सेक्टर के बारे में यहाँ पे बात करने वाले, जहाँ पे हम लोग को अच्छी खासी गिरावट फ्यूचर में भी देखने के चांसेस यहाँ पे मिल सकते हैं। आज के दिन हम लोगों ने उसका ट्रेलर भी यहाँ पे देख लिया है। बट जैसे मैंने आप लोगों को बार बार बताया कि गिरावट होना मतलब कोई डरने की बात नहीं होती है। गिरावट एक हमेशा की तरह आप लोगों को एक अपॉर्चुनिटी देती है, आपके ही अच्छे स्टॉक आपको सस्ते दाम में मिल जाते हैं। अमेजॉन के ऊपर सेल के लिए आप इंतज़ार करते हो, फ्लिपकार्ट के लिए इंतज़ार करते हो, सेल कब आएगा। जब Stock Market में सेल लगता है तो हम लोग भाग जाते हैं। तो दोस्तों उस सेल का इस्तेमाल हम लोगों ने अच्छी तरीके से यहाँ पे करना होता है। तो दोस्तों जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि यहाँ पे एक पर्टिकुलर सेक्टर आप सभी लोगों को बताया आगे जाके और भी ज़्यादा प्रॉब्लम यहाँ पे खड़ा करने वाला है एंड इसके चलते उन स्टॉक्स में हम लोग को प्रेशर देखने को मिलने वाला है। बट अगर आप लोगों का नज़रिया लंबा है एंड अगर आप लोगों में हिम्मत है कि उन शेयर्स में हम लोग बाय ऑन डिप्स करके लॉन्ग टर्म में होल्ड करेंगे तो ज़रूर दोस्तों ऐसा कभी ना कभी तो होगा ही कि वो सेक्टर भी हम लोग को बाद में रिकवर होते हुए टॉप लेवल पे आते हुए देखने को मिल जाएगा। सो, इसी के बारे में मैं कुछ स्टॉक्स आप लोगों को यहाँ पे बताने वाला हूँ। छः से सात स्टॉक हो सकते हैं एंड हर एक स्टॉक के साथ कुछ डिस्क्लेमर भी रहेगा। कौन से टाइप के अगर आप इन्वेस्टर हो तो कौन सा स्टॉक आपने सिलेक्ट करना चाहिए। इन द केस अगर आप अ, उस टाइप के इन्वेस्टर नहीं हो, रिस्क नहीं लेते हो, तो वो भी स्टॉक मैंने आप लोगों को बताया कि आप उनको अवॉइड भी कर सकते हो। तो चलिए एक एक स्टॉक को यहाँ पे देख लेते हैं। सो दोस्तों सबसे पहला कोई स्टॉक है तो वो है Bajaj finance. Yes, Bajaj finance अभी आप सभी लोगों को पता है, जैसे मैंने इससे पहले भी आप लोगों को बहुत बार वीडियोस बना के बताया, एच टू बी टू वाले स्टॉक हमेशा कमाल के रहते हैं, राइट। हम लोग उसके अलावा भी और भी स्टॉक्स की बात करने वाले, बट फाइनेंस सेक्टर में आप लोगों को पता है जहाँ जहाँ पे आप लोगों को मैं बताना चाहूँगा, जहाँ जहाँ पे एनपीएस के इशू होने वाले हैं, इसके रिलेटेड क्वेश्चन मार्क रहेगा, अनसर्टेनिटी रहेगी, वहाँ वहाँ पे प्रेशर ज़बरदस्त देखने को मिलने वाला है। सो बजाज फाइनेंस भी आप लोगों के रडार के ऊपर ज़रूर रखना चाहिए आप लोगों ने। अगर ये गिरता है तो कोई डरने की बात नहीं, ये कमाल के स्टॉक होते हैं, राइट। जैसे बोला जाता है ना कि आने वाले दस साल में निफ्टी यहाँ से डबल भी हो सकता है, तो मेक श्योर करना दोस्तों कि ये स्टॉक आपके पोर्टफोलियो में तब तक रहे, क्योंकि ये स्टॉक भी निफ्टी फिफ्टी का ही पार्ट है, तो ये भागेगा तो ज़रूर तभी जाके हम लोग को वो अचीवमेंट फुलफिल होते हुए देखने को भी मिल सकते हैं। सो बजाज फाइनेंस जिसके पास भी है, बिल्कुल डरने की ज़रूरत नहीं। देखिए मैं बार बार आपको बता चुका हूँ दोस्तों, जो लोग यहाँ पे कमेंट कर रहे हैं कि क्या बजाज फाइनेंस से एग्जिट किया जाए, वही लोग हैं जो कल इन्होंने पेड़ लगाया है, मतलब बोलते हैं ना बीज लगाया, एंड वो चाहते हैं कि कल मतलब दो से तीन दिन के बाद उनका मतलब जो लगाया हुआ बीज बहुत बड़ा हो जाए करके। मतलब चलो मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे एक महीने का चार्ट पैटर्न देखते हो, ये देखिए अभी अभी जिन्होंने अभी जस्ट अभी एंटर किया, तीस दिन भी नहीं हुए होंगे, मोटा मोटी पकड़ लेते तीस दिन भी, और तीस दिन में उनको रिजल्ट चाहिए कि मुझे फटाफट रिटर्न मिले। सोच के देख लेना, अगर इतना मार्केट सिंपल होता, तीस दिन में पैसा मिल जाता, तो कोई इतना क्यों मतलब मेहनत कर लेता, सभी लोग मार्केट में रहते, राइट। क्यों मार्केट में सिर्फ एक परसेंट लोग ही सक्सेसफुल होते हैं, यही उसके पीछे का कारण है। मैदान छोड़ के भागने वाले बहुत आपको देखने को मिल जाएंगे, आराम से छोड़ देते हैं, राइट। नीचे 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 मार्केट आना शुरू हो जाता है तो छोड़ के चले जाते हैं। यही कहानी अगर आप एक थोड़ा भी लॉन्ग टर्म वालों को पूछोगे, ये देखिए एक साल वाला, थोड़ा मैं एक साल भी लॉन्ग टर्म नहीं मानता हूँ, उससे भी ज़्यादा होना चाहिए। देखो दो हज़ार वाला था, डबल रेट के ऊपर बैठा हुआ है, उसको कोई फर्क नहीं पड़ता है, बिलीव मी। ये आज जो लोग एंटर कर रहे हैं ना, आज मतलब अभी अभी जिसने कल परसों एंटर किया है, एक दो महीने में एंटर किया है, ये सब लोग हैं जो कमेंट सेक्शन में बोल रहे हैं कि मुझे एग्जिट करना है। सो बिल्कुल भी दोस्तों ऐसे एग्जिट नहीं किया जाता, आपने ज़रूर इनको होल्ड करके आगे बढ़ना है। इनफैक्ट ये नीचे मिलता है तो आप अगर आपके पास पूंजी है तो आप इनको और ऐड कर सकते हो, बाय एंड डिप्स लगा सकते हो। सो बजाज फाइनेंस बेफिक्र होके जो बोलते हैं ना, अपने ही एनबीएफसी सेक्टर का नंबर वन स्टॉक है, ज़रूर इसको खरीद के आगे बढ़ना। Then HDFC bank, इतने इतने गिरावट वाले माहौल में भी एचडीएफसी बैंक ने सिर्फ एक परसेंट की गिरावट में नथिंग दोस्तों, बिलीव मी, अगर आज मार्केट गिरता नहीं ना, राइट, ये कोविड के वजह से जो चीज़ें चल रही है, तो आज शायद से एचडीएफसी बैंक आपको अच्छा खासा पचास रुपया का भी जंप दिखा सकता था। इतनी गिरावट में भी आप देख सकते हो सिर्फ एक परसेंट, अगर नंबर इतने ही खराब होते ना तो आराम से तीन चार परसेंट ये गिर ही जाता। सो हम लोग कह सकते हैं एचडीएफसी बैंक ने कमाल के नंबर दिखाए। अगर गिरावट में देखिए, गिरावट में देखा नहीं जाता आपके नंबर्स क्या क्या है, सब स्टॉक नीचे आ जाएंगे, प्रॉफिट बुकिंग होना शुरू हो जाती है। सो इन स्टॉक्स को उठाओ, गजब का फायदा होता है एचडीएफसी बैंक, कोई चिंता करने की ज़रूरत नहीं। अगर आपके पास ये स्टॉक है होल्ड करके बैठ जाना, कोई फर्क नहीं पड़ता। बीच में किसी ने तो, अ, इस पे हज़ार की ग्यारह सौ में एंट्री किया था एंड बाद में स्टॉक सेवन हंड्रेड तक का आया था। बाद में बोल रहे थे कि अभी मैं क्या करूँ, पूंजी नहीं, मैं बोला होल्ड करो, ग्यारह सौ का स्टॉक आज देख सकते हैं फोर्टीन हंड्रेड का हो गया, आराम से रिटर्न मिल जाते हैं। ये जो फास्ट रिटर्न मिलने की अपेक्षा है ना, इसको आदत को छोड़ना पड़ेगा, ये बहुत बुरी आदत है, राइट। ये आदत ऐसी है कि आपका पोर्टफोलियो मतलब सोने का भी बन गया ना, मतलब बेस्ट फाइव स्टार क्वालिटी वाले स्टॉक का भी, फिर भी आप उसको लॉस में बेच के निकलोगे। सो ये हैबिट के ऊपर आप लोगों ने ओवरकम यहाँ पे करना है। सो एचडीएफसी बैंक भी अगर आपके पास रहेगा बहुत बढ़िया है, बाय एंड डिप्स करके आगे आप लोग बढ़ सकते हो। देन कोटक महिंद्रा बैंक, ये सारे स्टॉक समझ रहे हो आप लोग कौन से हैं, ये सब फाइनेंस सेक्टर से जुड़े हुए, जहाँ पे एनपीएस का इश्यूज हम लोग को देखने को मिल रहे हैं। एंड जैसे मैंने आपको कहा दोस्तों, ये एनपीएस की इशू ना ये बार-बार नहीं होते, ये तो अभी कोविड के वजह से ये बहुत सारी चीज़ें हम लोग को देखने को मिल रही है, राइट, तभी ये सारी चीज़ें देखने को मिल रही है। एंड ये अभी एनपीएस ये ये क्वार्टर एंड आने वाले एक दो क्वार्टर हम लोग कह सकते हैं कि यहाँ पे ही हम लोग को ये चीज़ें देखने को मिलेगी, उसके बाद सब कुछ नॉर्मलाइज होने वाला है। सो यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं कि यहाँ पे प्रेशर आएगा, गिरेंगे स्टॉक, बट आप लोगों को पता है अच्छे क्वालिटी वाले स्टॉक अगर आप लोग पकड़ोगे तो आपको फ़ायदा ही होने वाला है। सो कोटक महिंद्रा बैंक भी ए वन क्वालिटी का स्टॉक है, गजब का स्टॉक है। आप देख सकते हो सत्रह सौ एम एस सी इंडेक्स में भी इसका इंक्लूजन हुआ था, क्या गजब की तेज़ी हम लोग को देखने को मिली थी। सो बिंदास, मतलब बोलते हैं ना, इसमें डरने की वाली बात नहीं होती है एच डी एफ सी कोटक में, राइट। देन अगर आप लोगों को गिरते हुए माहौल में अगर आपको खरीदना है तो एस बी आई कार्ड के लिए भी जा सकते हो। ये भी एन पी एस के साथ डील करने वाला है। क्यों? क्योंकि इसका भी बिजनेस वही तो है, क्रेडिट कार्ड, कार्ड से रिलेटेड काम करते हैं, राइट, क्रेडिट प्रोवाइड करना। तो आप देख सकते हैं साढ़े नौ सौ का स्टॉक है। म्यूचुअल फंड ने भी इसमें गजब की बाइंग की हुई है, राइट। उसी के साथ साथ पांच इंडेक्सेस में इसको एंट्री मिली हुई है, राइट। उसी के साथ साथ अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो एस बी आई कार्ड से रिलेटेड और एक अच्छी न्यूज़ थी, थोड़ा सा अभी क्लिक नहीं हो रहा है बट कोई बात नहीं। तो यही कहना चाहूँगा कि इनको आप लोगों ने क्या करना चाहिए, रडार के ऊपर सेट करके रखना चाहिए। कमाल के ये स्टॉक रहते हैं, राइट। हाँ, याद आ गई Citi group, yes, Citi bank की अगर मैं बात करूँ, एग्जिट की बात करें तो उनका क्रेडिट कार्ड का बिजनेस यहाँ पे मैक्सिमम शिफ्ट होने के चांसेस है। सो ऐसे स्टॉक्स आप लोगों ने रडार के ऊपर सेट करके रखने हैं। देन हाउसिंग डेवलपमेंट की बात करें तो H D F C best stock है। बाकी किधर हाउसिंग के लिए जाना ही नहीं। L I C housing sir खरीदूँ क्या, आई, अ, उसके बाद इंडिया बुल्स, इंडिया बुल्स तो सपने में भी नहीं आना चाहिए आपके, राइट। एल आई सी भी नहीं, इतना खास परफॉर्मेंस नहीं होता है जितना इसका होता है, राइट। बहुत ही कमाल का परफॉर्मेंस देने वाला स्टॉक है। पच्चीस सौ का अगर नीचे आ गया तो जितना नीचे आ गया ना आपके मुंह के ऊपर ना ऐसी स्माइल बढ़नी चाहिए, राइट। जितना नीचे आ जाए, जितना हो सके उतना खरीदना। फ्यूचर में आराम से ये ढाई हज़ार, अट्ठाईस सौ, तीन हज़ार टच कर ही लेंगे। थोड़ा सा दिक्कत अभी ज़रूर रहेगा, बट जैसे मैंने कहा ना, ये तो सेक्टर के लीडर्स है, राइट। इनके नंबर्स देख के बाकी स्टॉक्स रिएक्ट करते हैं, तो आप लोगों ने बिल्कुल भी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। थोड़ा रिस्क चाहते हो, आईसीआईसीआई बैंक को भी यहाँ पे ऐड कर सकते हो। मैं पर्सनली बहुत बार आपको बोल चुका हूँ, आईसीआईसीआई बैंक मुझे बहुत, क्यों पता नहीं, बहुत मुझे अंडर वैल्यूड लगता है। मुझे ऐसा लगता है कि काश ये हज़ार, हज़ार बारह सौ के आसपास होना चाहिए। जितनी H D F C bank बढ़ी है उतनी आईसीआईसीआई बैंक भी बढ़ी है, बट ये स्टॉक तो पाँच सौ के आसपास है, राइट। ये जा चुका था सेवन हंड्रेड के आसपास, देन कोविड ने एंट्री ले ली वापस नीचे। तो ये तो स्टॉक जो भी एंटर कर रहे हैं मुझे लगता है कि आने वाले समय में गजब का भागेगा, राइट। सो इस स्टेटमेंट को वापस कह रहा हूँ, पॉजिटिवली और यहाँ पे ऐसा नहीं लेना कि चलो ब्लाइंडली निवेश कर लेते, उतना होल्ड करना भी आना चाहिए, राइट। सो ये स्टॉक भी आप लेकर चल सकते हो। If you want you can also go with the Axis bank also, right. कोई दिक्कत नहीं यहाँ पे, मैं अपने हिसाब से आप लोगों को ये सारी चीज़ें बताता हूँ। थोड़ा और रिस्क का तड़का चाहिए तो स्मॉल फाइनेंस बैंक, मैंने अभी वीडियो बनाया था, इक्विटास, उसके बाद उज्जीवन, सूर्योदय, ये, ये स्मॉल फाइनेंस बैंक को साइड में रखो, बोलते हैं ना उसके बाप को पकड़ो, मतलब एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक अभी अभी निफ्टी बैंक निफ्टी में ऐड हुआ है, कमाल का स्टॉक है, बट वोलेटिलिटी झेलनी आनी चाहिए। इवन दो ये लार्ज कैप है, बट, अ, अप्स एंड डाउन्स इसमें गजब के रहते हैं। हज़ार का देखने को मिल रहा है, जितना नीचे आए खरीद लेना, बट वापस कह रहा हूँ यहाँ पे, अ, मतलब जिगर बड़ा होना चाहिए। आज ये हज़ार का है, seven hundred, six hundred, five hundred आराम से आ जाता है। अभी हम लोगों ने पेंडेमिक में देखा था पाँच सौ रुपये के, मतलब बोलते हैं ना उसके भी नीचे देखने को मिल रहा था, एंड आज हज़ार उसके भी ऊपर गया था।
तो ये स्टॉक याद रखो, ये एनपीएस फेस करने वाले, बट ये अपने अपने बिजनेसेस, जो छोटा छोटा बिजनेस है उसमें ये लीडर्स हैं। सो अगर आप लोग लीडर्स को पकड़ोगे ना तो आपका पोर्टफोलियो स्ट्रांग ही रहने वाला है, गिरेगा ज़रूर बट वो आगे जाके आपको रिकवरी देगा। एंड सरप्राइजिंगली अगर आपको कोई पीएसबी में जाना ही है कि मुझे नहीं नहीं गवर्नमेंट बैंक चाहिए ही चाहिए, तो और किधर जाना मत, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में ही जाना। वहाँ पे भी अगर मतलब बोलते हैं ना आखिरी चॉइस आपकी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया होनी चाहिए, अगर नहीं भी डालो तो भी चलेगा, बट फिर भी बोलते हैं ना चलो एक एडिशनल पॉइंट ले ही लेते, कभी-कभी सरकार मदद कर ही लेती है तो न्यूज़ आती है तो इसको भी फ़ायदा हो जाता है। सो ऐसे स्टॉक्स का पोर्टफोलियो आप लोगों ने बना के रखना है। ऐसे स्टॉक अगर आप चाहो, मतलब वापस कहना चाहूँगा कंसेप्ट समझिए दोस्तों, ये एनपीए के इशू बार-बार नहीं होंगे, ये इस वक्त हम लोगों को देखने को यहाँ पे मिला है एंड कुछ एक्सट्रीम देखने को मिला है, राइट। तो इसके चलते स्टॉक्स प्रेशर में रहेंगे बट फ्यूचर में अल्टीमेटली वहाँ पे रिकवरी आएगी आएगी। सो इस वीडियो को मतलब स्टडी वही लोग करना जो लॉन्ग टर्म वाले हैं। शॉर्ट टर्म में अगर आप जाओगे तो बहुत ज़्यादा पेन आप लोगों को यहाँ पे झेलना पड़ सकता है एंड बाद में आप लोग लॉस में भी निकल सकते हो। सो लॉन्ग टर्म में अगर आप लोग यहाँ पे प्ले करना चाहते हो तो फाइनेंस सेक्टर में दोस्तों बड़ी दिक्कतें होने वाली है, but as usual finance sector कोई ख़त्म नहीं होने वाला है, वो आज भी है, कल भी है, परसों भी है एंड आगे फ्यूचर में भी रहने वाला है। एंड निफ्टी का, जैसे मैं कहता हूँ ना, निफ्टी फिफ्टी का मैक्सिमम कॉन्ट्रीब्यूशन फाइनेंशियल सर्विसेज से ही आता है, लगभग thirty eight percent. So Nifty fifty अगर हम लोग ड्रीम करते हैं ना कि ये जाएगा, अ, पचास हज़ार एक लाख तक, जैसे आरजे ने बोला था, तो ये पॉसिबल ही नहीं है जब तक फाइनेंस चलेगा नहीं तब तक। तो फाइनेंस आज नहीं तो कल चलने वाला है। सो यहाँ पे दिक्कतें आएगी तो उस दिक्कतों में बड़े स्टॉक्स को पकड़ना है, छोटे स्टॉक पे जाओगे दस बारह रुपए के तो फिर अट-, अटक गए। सो ये फ़ायदा आप लोगों को ऐसा बहुत रेयरली ऐसे मौके मिल जाते हैं, बट उसके लिए दिमाग लगाना पड़ता है, राइट, जैसे मैंने आपको कहा। एंड उसके बाद डिसीजन लेने के बाद खड़ा भी रहना पड़ता है, ऐसा नहीं कि चलो कल स्टॉक्स नीचे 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 आना शुरू और बाद में रोना शुरू किया अरे हम लोगों ने क्या किया, तो ये बिल्कुल नहीं चलेगा। अगर आप इन स्टॉक्स में रह जाते हो तो definitely over the period of time आपको आज नहीं तो कल आपको एक स्टॉक्स आपके कॉस्ट के भी ऊपर देखने को मिल जाएगा एंड अल्टीमेटली आपको प्रॉफिट भी हो जाएगा। बट एज यूजुअल ये तो सारी बातें मैंने अपने पॉइंट ऑफ व्यू से की है, आप एग्री भी कर सकते हो, आप कंप्लीटली डिसएग्री भी कर सकते हो। जो चीज़ें अच्छी लगी उसको पकड़ लेना, जो अच्छी नहीं लगी इग्नोर कर लेना। सो आई आशा करता हूँ अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर भी कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।